हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब लोग? एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले at any cost issue of debenture की सारी की सारी जर्नल एंट्री अच्छे से रिवाइज कर लेना, because ये एक इकलौता ऐसा चैप्टर है जिससे सिर्फ और सिर्फ जर्नल एंट्री आएंगी। हालांकि क्लास डिसोल्यूशन में भी जर्नल एंट्रीज आएंगी, मैं वो भी कराऊंगा आपको, लेकिन Issue of Debentures 8 number का चैप्टर है जिसमें से 2 से 3 क्वेश्चन बनेंगे छोटे बड़े मिला के, जहां पे जर्नल एंट्री पूछी जाएंगी। तो इस वीडियो के अंदर कोशिश करूंगा अगले 10 से 15 मिनट के अंदर ही तुम्हें पूरी की पूरी जर्नल एंट्री अच्छे से रिवाइज करा दूं। तुम्हें अच्छा लगे तो लाइक कर देना क्लास, और कॉन्फिडेंट रहना, जो हमने प्रिपरेशन करी है ना शायद ही वो किसी ने करी होगी, और बहुत मेहनत करी है इन 4 दिन के अंदर। I hope class आप इसको एडमायर जरूर करोगे और कॉन्फिडेंट होकर अपना पेपर अच्छे से देकर आओगे। तो स्टार्ट करते हैं क्लास। सबसे पहले Issue of Debentures में इशू की एंट्री हम लोग करेंगे। बेसिक एंट्री यही होता है कि इशू की एंट्री पास करो, तो इशू पार पे भी हो सकता है, प्रीमियम पे भी हो सकता है और डिस्काउंट पे भी हो सकता है। तो इशू की एंट्री क्या होती है? बैंक टू डिबेंचर एप्लीकेशन। मान लो क्लास 100 का डिबेंचर्स है, नहीं गिवन होता फेस वैल्यू 100 मान लेना। बैंक टू डिबेंचर एप्लीकेशन और एक ही डिबेंचर मान लेते हैं, debenture application to percentage debentures, being application money receive, being debentures issued. अगर मान लो क्लास प्रीमियम पर इशू हो रहा है तो bank to debenture application, debenture application debit to percent debenture to security premium. मान लो 110 में इशू हो रहा है तो 110 यहां आ जाएगा, 100 परसेंटेज डिबेंचर में हमेशा फेस वैल्यू आएगी, 10 रुपए प्रीमियम। डिस्काउंट पे इशू हो रहा है, बैंक टू डिबेंचर एप्लीकेशन मान लो 90 में इशू हो रहा है, debenture application 90 discount debit, percentage debenture में हमेशा फेस वैल्यू आएगा। ये बेसिक एंट्री है इशू की। लेकिन कई बार तुम्हें इशू के साथ रिडम्पशन की भी टर्म्स लिखी होती है कि इशू इतने में, रिडीम इतने में, ठीक है। तो इशू क्लास इतने में हुआ है और रिडीम इतने में हुआ है, तो रिडीम अगर पार पे हुआ है तो एंट्री बिल्कुल सेम होगी। रिडीम की दो ही कंडीशन है, अगर रिडीम पार पे हुआ है तो एंट्री बिल्कुल सेम होगी, रिडीम पार पे हुआ तो कुछ करना ही नहीं रिडीम का। और क्वेश्चन में रिडीम पार पे देता भी बहुत कम है because कुछ करना नहीं है। तो क्वेश्चन आपको बोलेगा रिडीम हो रहा है प्रीमियम पे, तो तुम इशू की जो नॉर्मल एंट्री है वही कर देना। अगर इशू पार पे हो रहा है तो ये दो एंट्री, प्रीमियम पे हो रहा है ये दो एंट्री, डिस्काउंट पे हो रहा है ये दो एंट्री। लेकिन अगर रिडीम पार पे हो रहा है तो सॉरी रिडीम अगर प्रीमियम पे हो रहा है तो जितना भी प्रीमियम है, मान लो 10 रुपए प्रीमियम है या जो भी अमाउंट ऑफ प्रीमियम है, वो इशू की ड्यू की एंट्री में डेबिट करना, loss on issue of debenture के नाम से to premium on redemption of debentures के नाम से, to premium on redemption of debentures के नाम से डेबिट करोगे आप loss on issue of debenture के नाम से, और क्रेडिट करोगे to premium on redemption of debentures के नाम से। अगेन आप डेबिट करोगे loss on issue of debentures. कई लोग ना इस डिस्काउंट और लॉस को इकट्ठा लिख देते हैं, डिस्काउंट और लॉस, या खाली लॉस भी दोनों को मिलाकर लिख सकते हो, वो परमिसिबल है। ऊपर भी सेम अमाउंट, नीचे भी सेम अमाउंट। तो ये जो लॉस मतलब रिडीम अगर प्रीमियम पे हो रहा है तो उसका असर आपको इशू के एंट्री में देखने को मिलेगा। मैं कई बार बता चुका हूं आपको, और यहाँ फाइनल रिवीजन भी करा रहा हूं, और सुबह भी क्लास एक बार आपको रिवीजन करा दूंगा 23 तारीख को सुबह सुबह भी, तो आप चिंता नहीं करो।
Premium on redemption of debentures account, ठीक है। तो लॉस डेबिट हो गया और प्रीमियम क्या हो गया, क्रेडिट। ये इशू की एंट्री में ड्यू वाली जो दूसरी एंट्री है, बैंक वाली नहीं, परसेंटेज डिबेंचर वाली, उसी में ऊपर नीचे कर देना और कुछ भी अलग से एक्स्ट्रा कोई काम नहीं है, बस loss on issue debit, premium redemption credit, loss on issue debit, premium redemption credit, loss on issue debit और प्रीमियम ऑन रिडम्पशन क्रेडिट, ये आपको करना ही करना है, ठीक है। अच्छा, कई बार ऐसा होता है, और ये तब करना जब रिडम्पशन प्रीमियम पे हो रहा हो, ठीक है। कई बार सर ऐसा होता है दो इंस्टॉलमेंट दी होती है, तीन इंस्टॉलमेंट दी होगी, तब क्या करोगे क्लास? जनरली दो दी होती है, उससे ज्यादा नहीं। अगर एक ही इंस्टॉलमेंट सौ की है तो उसे या तो खाली एप्लीकेशन लिख लो या एप्लीकेशन एंड अलॉटमेंट लिख लो, मर्जी आपकी है, दोनों में सेम नंबर मिलेंगे। लेकिन अगर दो इंस्टॉलमेंट है, एप्लीकेशन है, अलॉटमेंट है, तो ये जो इशू के वक्त जो डिस्काउंट ऑन इशू है या जो सिक्योरिटी प्रीमियम है वो सब ड्यू की एंट्री में अलॉटमेंट में करोगे। मतलब debenture allotment account debit two percent debenture to security premium, या debenture allotment account debit discount on issue of debenture account debit two percent debenture. यानी जो यहाँ पे आप पहले कर रहे थे ना क्लास, येलो कलर से जो लिखा हुआ है प्रीमियम और डिस्काउंट, वो आप एप्लीकेशन में कर रहे थे, अब वो अलॉटमेंट की एंट्री में करोगे। क्वेश्चन साइलेंट है तो प्रीमियम डिस्काउंट आपको सबको पता है, अलॉटमेंट पे मानते हैं। और ये जो लॉस ऑन इशू और प्रीमियम रिडम्पशन है ना, ऊपर नीचे सेम अमाउंट जो लिखते हैं, दस रुपए इंटू जितने डिबेंचर्स है, मान लो कंपनी ने एक लाख डिबेंचर इशू किए हैं, दस रुपए का प्रीमियम है, तो यहाँ पे दस, एक लाख इंटू दस, दस लाख आएगा। तो ये जो आप ऊपर नीचे करोगे ना, फिर ये क्लास किसके एंट्री में, अलॉटमेंट की ड्यू की एंट्री में करोगे, अलॉटमेंट टू कैपिटल और लॉस ऑन इशू डेबिट उसी एंट्री में, तो share allotment account debit, loss on issue debit, two percent debenture to premium on redemption of debentures. आई बात समझ क्लास? तो यानी कि अलॉटमेंट की एंट्री में करना अगर दो इंस्टॉलमेंट है तो। बाकी class security premium is totally different for from premium on redemption of debenture, दोनों में कोई समानता नहीं है। सिक्योरिटी प्रीमियम बिल्कुल अलग है और premium on redemption of debenture बिल्कुल अलग है, दोनों में कुछ भी सिमिलैरिटी नहीं है, ध्यान रखना, ओके। अच्छा, पहले एंट्री हो गई। दूसरी एंट्री, अब आपने इशू करते वक्त जो ये डिस्काउंट दिया है, इशू करते वक्त या रिडीम करते वक्त जो प्रीमियम दिया है, दो में से कोई एक भी हो सकता है या दोनों भी हो सकते हैं, इन दोनों को राइट ऑफ कर देना है। राइट ऑफ का मतलब ये दोनों डेबिट का आइटम है, इनको आपने क्रेडिट कर देना है टू डिस्काउंट और loss on issue of debentures account. वो दोनों डेबिट था, आपको इन दोनों को क्या कर देना है क्लास, क्रेडिट कर देना है। कोई भी चीज डेबिट की है उसे राइट ऑफ करने के लिए क्रेडिट ही करते हैं, तो टू डिस्काउंट और loss on issue of debenture दोनों को क्रेडिट कर देना। तो डेबिट क्या होगा सर, किस चीज से राइट ऑफ करोगे? तो first priority security premium reserve, दूसरी statement of P and L. Please capital reserve का मतलब क्या आना, पहले होता था, अभी राइट ऑफ करने की एंट्री होगी, देखना कि तुम्हारे पास पहले कितना सिक्योरिटी प्रीमियम पड़ा हुआ है, फिर स्टेटमेंट ऑफ पी एंड एल से निकालना बाकी अमाउंट, और फिर टू डिस्काउंट और इशू ऑफ डिबेंचर। इशू की एंट्री हो गई, डिस्काउंट और लॉस को राइट ऑफ करने की एंट्री हो गई। कब राइट ऑफ करना है? सेम ईयर जिस साल अकर हुआ है। इस साल आपने डिबेंचर इशू किया है डिस्काउंट पे, तो वो जो डिस्काउंट ऑन इशू है उसको इस साल राइट ऑफ करना है। First priority security premium reserve, second priority statement of P and L, ठीक है। तो यार एग्जाम से पहले का रिवीजन है तो थोड़ा सा अगर फास्ट लग रहा हो तो स्पीड अपने आप से आप स्लो फास्ट जैसा करना चाहो स्पीड से कर सकते हो। मुझे बताना जरूर क्लास स्पीड ठीक है कि नहीं।
अब आते हैं अदर देन कैश। ये इशू ऑफ शेयर्स में भी है, इशू ऑफ डिबेंचर्स में भी है। तो इशू ऑफ शेयर्स की बात करते तो शेयर कैपिटल लिखते थे और इशू ऑफ डिबेंचर में परसेंटेज डिबेंचर लिखेंगे, बाकी सारी एंट्री सेम है। तो सबसे पहले आप एसेट्स खरीदोगे तो asset account debit to vendor account. Vendor वो पर्सन है जिससे आपने एसेट्स खरीदा है। एक्स ने वाई से खरीदा, वाई वेंडर है। राम ने श्याम से खरीदा, श्याम वेंडर है। अच्छा, अगर आप एक एसेट नहीं खरीदते, पूरा बिजनेस खरीदते हो तो, तो सारी asset line by line debit कर देना। सर कौन सी वैल्यू से, अग्रीड वैल्यू से या बुक वैल्यू से? अग्रीड वैल्यू से, ठीक है। टू लायबिलिटी, जितनी भी क्लास अग्रीड वैल्यू दे रखी होगी, टू वेंडर, ध्यान रखना क्रेडिटर, बिल्स पेबल, ये सब लायबिलिटी होता है। टू वेंडर, वेंडर में आता है पीसी परचेज कंसिडरेशन की पूरा का पूरा बिजनेस कितने में खरीद रहे हो। फिर अगर ऊपर कम पड़ता है तो गुडविल लिख देना, नीचे कम पड़ता है तो क्लास कैपिटल रिजर्व लिख देना। या तो एक एसेट खरीदोगे या पूरा का पूरा बिजनेस खरीदोगे। एक बात और ध्यान रखना, अगर नेट असेट ज्यादा है और पीसी कम है, असेट 10 लाख का है, पीसी 5 लाख ही है, तो बाकी 5 लाख कैपिटलिज्म में जाएगा। और अगर नेट असेट कम है और पीसी ज्यादा है, असेट 10 लाख की है, तुम मांग रहे हो 12 लाख रुपए, तो 2 लाख रुपए गुडविल का मांग रहे हो, ये ध्यान रखना। तो या तो एसेट्स खरीदोगे या तो बिजनेस खरीदोगे, पहली एंट्री। दूसरी एंट्री पेमेंट करोगे। ध्यान से समझना, vendor account debit to cash, अगर आप उसे कैश से देते हो, बिल्स पेबल से देते हो तो vendor account debit to bills payable, promise note से देते हो तो टू बिल्स पेबल, एक ही चीज है। और बैंक ड्राफ्ट से देते हो तो टू बैंक, और डिबेंचर दे रहे हो 2% डिबेंचर। अब ये डिबेंचर प्रीमियम पे भी हो सकता है, issue to security premium, discount पे भी इशू हो सकता है तो डिस्काउंट ऑन इशू डेबिट। लेकिन ये रिडीम भी प्रीमियम पर हो सकता है, तो अगर रिडीम प्रीमियम पे हुआ तो ऊपर लॉस ऑन इशू और नीचे premium on redemption of debenture इसी एंट्री में आता है। मतलब लॉस ऑन इशू और प्रीमियम ऑन रिडम्पशन हमेशा परसेंटेज डिबेंचर के साथ चिपका रहेगा, परसेंटेज डिबेंचर के साथ लगा रहेगा, ये ध्यान रखना आप, ठीक है। मैं फिर से रिपीट कर रहा हूँ, vendor account debit to cash एक साथ करेंगे एंट्री। जो बचा कुछ अमाउंट है उसके लिए आप डिबेंचर इशू करोगे, टू सिक्योरिटी प्रीमियम अगर प्रीमियम पे हुआ या डिस्काउंट, दोनों एक साथ तो होगा नहीं, लेकिन अगर रिडीम अगर प्रीमियम पे हुआ है तो इशू की एंट्री में लॉस ऑन इशू और to premium redemption of debenture आएगा ही आएगा। अब आपने मान लो 50 लाख की एसेट खरीदी, 10 लाख रुपए आपने तुरंत दे दिया उसको, तो बचा कितना, 40 लाख रुपए। इस 40 लाख रुपए के बदले आप डिबेंचर इशू करोगे, तो नंबर ऑफ डिबेंचर कैसे निकालोगे, अमाउंट पेबल आ गया 40 lakh upon issuing price of debenture, debenture का जो इशूइंग प्राइस है वो नीचे आ जाएगा, तो ऊपर आएगा अमाउंट पेबल और नीचे आएगा class issuing price of debenture, debentures कितने में आपने इशू करा है, ठीक है। अगर मान लो 110 में इशू किया है तो नीचे 110, 90 में इशू किया नीचे 90, और पार पे इशू किया है तो पार 100, ठीक है। तो ये हो गया क्लास अदर देन कैश। इसके अलावा कोलेटरल सिक्योरिटी वाला टॉपिक है, पूरे डिबेंचर का रिवीजन करा रहा हूँ ए टू जेड हर एक चीज। कोलेटरल सिक्योरिटी वाला टॉपिक है, तो कोलेटरल सिक्योरिटी में सबसे पहले आप लोन लेते हो, फिर आप डिबेंचर गिरवी रखते हो। तो लोन लेने की एंट्री क्या होगी, bank to bank loan. Debenture गिरवी रखने की एंट्री क्या होती है, debenture suspense to percentage debenture, और इस डिबेंचर पे किसी प्रकार का इंटरेस्ट नहीं दिया जाता। क्वेश्चन कहेगा इसकी एंट्री पास करनी तो करना, नहीं तो मत करना। क्वेश्चन जैसा बोलेगा, कुछ नहीं बोल रहा तो दोनों एंट्री पास होगी। ये लोन लेने की एंट्री है, ये डिबेंचर्स को गिरवी रखने की एंट्री है। ये भी आएगा non current liability long term borrowings, ये भी आता है non current liability long term borrowings but minus में आता है। और बैंक आएगा class current asset cash and cash equivalent में, और बैंक लोन अगर शॉर्ट टर्म के लिए है तो करंट लायबिलिटी लॉन्ग टर्म के लिए है तो वही non current liability long term borrowings के अंदर आएगा।
मैंने तुम्हें सारी चीजें जो बन सकती थी इस चैप्टर में सब बता दिया। एक आखिरी चीज और आती है क्लासेस में, वो है इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर्स। हमेशा ध्यान रखना, डिबेंचर पार पे इशू हुआ है, प्रीमियम पे इशू हुआ है, डिस्काउंट पे इशू हुआ है, रिडीम पार पे हुआ, रिडीम प्रीमियम पे हुआ, इस बात से कोई लेना देना नहीं है। इंटरेस्ट ऑन डिबेंचर हमेशा फेस वैल्यू पर ही निकलेगा। एक लाख डिबेंचर आपने इशू किया है, सौ का एक तो बन गया एक करोड़, इंटरेस्ट हमेशा उस एक करोड़ पे निकलेगा। रेट डिबेंचर के साथ जो लगा रहता है ना, उसी को बोलते हैं इंटरेस्ट रेट या कूपन रेट। भले इशू नब्बे पे हुआ हो, अस्सी पे हुआ, रिडीम एक सौ दस पे हुआ हो, कोई मतलब नहीं है, इंटरेस्ट हमेशा फेस वैल्यू पे निकलेगा। पहले इंटरेस्ट को ड्यू करोगे, फिर इंटरेस्ट को पेड करोगे, और फिर क्लास साल के एंड में उस इंटरेस्ट को आपने क्लास खर्चा दिखाना है, यानी statement of P and L में प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में भेजना है। तो इंटरेस्ट को ड्यू करने की एंट्री होती है interest on debenture account debit to debenture holder, फिर उसको पेमेंट करोगे डिबेंचर होल्डर टू बैंक, और फिर लास्ट में statement of P and L account debit to interest on debenture. TDS generally नहीं पूछा जाएगा, बट अगर टीडीएस आता है तो यहाँ पे टू टीडीएस आ जाता है नीचे, और फिर डेबिट में भी टीडीएस इधर आ जाएगा। बट इस साल क्लास ऐसा कुछ पूछा जाएगा नहीं, अलग से लिखा भी नहीं है, तो आप सिंपल याद कर लो, interest on debenture to debenture holder, debenture holder to bank, और statement of P and L account debit to interest on debenture. साल के एंड में जितना भी इंटरेस्ट आपने साल भर दिया है, एक बार दो बार जो भी इंटरेस्ट दिया है, वो साल के एंड में आपने प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट में भेज देना है। ये है क्लास सारी की सारी एंट्री, मैक्सिमम जो एंट्री बन सकती थी Issue of Debenture चैप्टर में, कोशिश करा दस पंद्रह मिनट के अंदर सारा अच्छे से रिवाइज करा। तो आई होप मैं इसे करा पाया हूँ। एग्जाम टाइम है क्लास और बहुत स्ट्रेस है, बहुत टेंशन है, बट टेंशन मत लो क्लास की, मैं आपके साथ मेहनत कर रहा हूँ, हमारा काम मेहनत करने का है, मैं कर रहा हूँ, आप कर रहे हो, मेहनत दिख रही है आपको दिन रात, और ऑब्वियसली क्लास जो रिजल्ट आएगा वो भी अच्छा आएगा और पेपर भी अच्छा जाएगा, ठीक है। तो यहाँ तक पढ़ के समझ के अच्छे से क्लास पूरा का पूरा एंट्री लर्न करके जाना। अभी भी तुम्हें कुछ भी लगता है कि दिक्कत परेशानी है तो कमेंट सेक्शन में मेंशन करो, क्लास में उस टॉपिक को भी पक्का करा दूंगा, चाहे कुछ भी हो एग्जामिनेशन हॉल में जाने से पहले, ठीक है। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, टेक केयर, बाय बाय।